नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली अगर आपने न्यूज़ देखा हो तो आपको पता होगा कि यूएस के अंदर कुछ शूटिंग्स के मामले सामने आए थे। बेसिकली यहां पर बताया जा रहा था कि जो गनमैन है उसने ओपन में फायर कर दिया, जिसकी वजह से कई लोगों की मृत्यु हो गई थी। तो यहां पर एक जो मेन कारण बताया जाता है अमेरिका के अंदर कि वहां पर जो गन है उसकी अवेलेबिलिटी बहुत ज्यादा आसानी तरीके से हो सकती है। मतलब कोई भी पर्सन अगर चाहता है कि वो अपने पास हथियार रखे, वो काफी इजीली रख सकता है। इनफैक्ट पूरे विश्व में अगर आप देखोगे तो अमेरिका में काफी रिलैक्स्ड लॉज हैं। अब इन सारी चीजों को देखते हुए यहां पर जो जो बाइडन है अमेरिका के प्रेसिडेंट, उन्होंने कहा है कि after mass shooting Joe Biden faces pressure to act on gun control. तो यहां पर जो बाइडन बेसिकली क्या कहना चाह रहे हैं, वो क्या स्टेप लेना चाह रहे हैं ताकि जो गन का कंट्रोल है वो कानूनी तौर पर अमेरिका के अंदर आ सके। कॉन्स्टिट्यूशन में भी इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि गन के बारे में लिखा हुआ है और इसी की वजह से मेन प्रॉब्लम आती है कि वहां पर जो अवेलेबिलिटी है गन को लेकर वो काफी आसान है। तो चलिए इन सब चीजों को समझते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और जैसा कि आपको पता है कि UPSC Prelims का exam आने वाला है, अगर आप 2021 के लिए या फिर 22 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे studyiq के UPSC कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको Static, करंट हर एक चीज एक जगह उपलब्ध करा दी जाती है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हम इस सभी चीजों के बारे में क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि पिछले वन वीक में अगर आप देखोगे तो दो ऐसे mass shootings देखने को मिले हैं। एक है आपका अटलांटा के अंदर, जहां पर आठ लोगों की मृत्यु कर दी गई, जिसमें से छह एशियन ओरिजिन के वुमेन थी। और दूसरा मामला आया था कोलोराडो में, जहां पर अगेन दस लोगों की मृत्यु कर दी गई थी, ग्रोसरी स्टोर में यहां पर शूट किया गया था। और यहां पर बताया जा रहा है कि इसकी वजह से जो यूएस है उसमें एक काफी बड़ा डिबेट छेड़ रखा है कि Gun Control का जो कानून है उसको लेकर हमें क्या करना चाहिए, क्या हमें Gun Control को लेकर एक नया कानून लाना चाहिए, संविधान के अंदर संशोधन करना चाहिए, क्या करना चाहिए, इसको लेकर काफी एक बहस छेड़ रखा है। यहां पर इनफैक्ट बताया जाता है कि पूरे विश्व में one of the relaxed laws हैं अमेरिका के अंदर। इनफैक्ट आप देख पाओगे US has the highest civilian gun ownership globally. जो Rand Corporation gun policy in America initiative है, उनके द्वारा बताया जाता है कि हर दस सिविलियन के, अगर हम एवरेज में देखें, हर दस सिविलियन पर बारह फायर आर्म्स आपको देखने को मिलेंगे। मतलब जितनी पॉपुलेशन है उससे ज्यादा आपको फायर आर्म्स, सिविलियन की मैं बात कर रहा हूं, यहां पर कोई डिफेंस फोर्सेस की हम बात नहीं कर रहे हैं, ये आपको देखने को मिलता है। तो ये रेशियो बहुत ज्यादा है। So this may be one of the reason, बता कह सकते हैं, जरूरी नहीं है कि इसका डायरेक्ट रिलेशन हो, लेकिन ऑफकोर्स ही बात है अगर यहां पर आपके पास गन होगा तो आप कोई चीज सोचते हो तो काफी आसानी से आप उसको कर पाओगे। तो ये काफी बड़ा कारण हो सकता है जिसकी वजह से बाकी के जो डेवलप्ड देश हैं उसको अगर आप कंपेयर करिए अमेरिका के अंदर तो छह गुना ज्यादा इस तरह के इंसिडेंट्स आपको देखने को मिलेंगे, ऐसा 2016 की स्टडी में पाया गया था। चलिए थोड़ा सा ये जो mass shootings हुआ था रिसेंटली उसके बारे में मैं आपको बता दूं। सबसे पहले ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च को कोलोराडो में बताया जाता है कि जो ग्रोसरी स्टोर है वहां पर एक गनमैन के द्वारा फायर कर दिया गया, जिसमें दस लोगों की अराउंड मृत्यु हो गई। जो लोग मृत्यु हुई थी जिनकी, उनकी एज करीब 20 से पैंसठ साल के बीच में बताई जाती है। एक पुलिस ऑफिसर जो वहां पर सबसे पहले पहुंचा था बचाने के लिए, उसकी भी मृत्यु हो जाती है। फिर दूसरा मामला आप, आपका जो है उसके पहले हुआ था सिक्सटीन्थ ऑफ मार्च को अटलांटा में। वहां पर क्या था कि जो स्पाज होते हैं, जो स्पा का अ, अ, मसाज पार्लर्स वगैरह होते हैं, वहां पर आपका, अ, जो एक गनमैन था वो एंटर किया और आठ लोगों की मृत्यु कर दी गई, जिसमें से जो छह विक्टिम्स हैं वो एशियन डिसेंट के बताए जाते हैं और वुमेन थी वो। और यहां पर आप देख पाओगे जब उससे पूछा गया, ऐसा रिपोर्ट्स में सामने आया था कि, अ, तुमने ऐसा क्यों किया, तो उसने बताया कि मेरा मु-, अ, सेक्सुअल एडिक्शन होने के कारण मैं नहीं चाहता था उसके टेम्पटेशन में आऊं, इसलिए मैंने शूट कर दिया। लेकिन यहां पर दूसरा व्यू ये भी आ रहा है कि हो सकता है उसको हेट्रेड हो कुछ यहां पर किसी प्रकार का, तो अभी इसके ऊपर जांच चल रही है, वो चलती रहेगी। लेकिन ये दो बड़ा मामला सामने आया, आप खुद सोच सकते हो कि सिंपली ओपन कर दिया जाए फायर और आठ लोग दस लोग इस तरह से मृत्यु हो जाए अमेरिका जैसे देश में। तो यहां पर जो Gun Control है यूएस के अंदर वो है क्या एग्जैक्टली? तो यहां पर आप देख पाओगे जो उस देश का कॉन्स्टिट्यूशन है अमेरिका का, 1939 में संशोधन किया गया था और उसके अंदर डाल दिया गया right to buy a gun. जी हाँ, आप सोच सकते हो भारत के अंदर हम क्या कहते हैं, right to freedom of speech और इस तरह की बातें करते हैं। Right to buy a gun वहां के संविधान के अंदर डाल दिया गया और बहुत कम एक्सेप्शन डाला गया कि कौन गन को बाई नहीं कर सकता है, मतलब उसका कुछ पास्ट क्रिमिनल हिस्ट्री रहा है, मेंटल इलनेस रहा है, तो ही उस पर्सन को वो गन नहीं मिल सकता। अदरवाइज कोई भी पर्सन अगर चाहे काफी आसानी से गन को ले सकता है। इनफैक्ट डिपेंड करता है कि आप कौन से स्टेट में हो। अमेरिका के अंदर जो 50 स्टेट्स हैं, डिपेंड करता है कि आप कौन से राज्य में हो, अलग-अलग उसके हिसाब से कानून है। तो यहां पर काफी लंबे समय से डिबेट चल रहा था कि ये जो संविधान के अंदर लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है, right to buy a gun. तो फाइनल जाकर 2008 जून में वहां की जो सुप्रीम कोर्ट है उसने फैसला सुनाया और यह कहा कि right to buy a gun का मतलब ये नहीं कि आप बस सिंपली ले लो और अपना प्रैक्टिस करते रहो उसका। इसका सिंपल अर्थ ये हुआ कि आप सेल्फ डिफेंस में यहां पर उस गन को ले रहे हो, ना कि किसी अदर पर्पस के लिए। तो ये ऐसा सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया था। इनफैक्ट अमेरिका के अंदर अगर आप देखोगे तो गन को लेकर कई बार प्रयास किए गए हैं कि उसको लेकर कानून लाया जाए, इसको कंट्रोल करने की कोशिश की जाए। जैसे कि 1968 में जब असैसिनेशन हुआ था प्रेसिडेंट जॉन एफ केनेडी का, उस समय वहां की जो संसद है, कांग्रेस है, उन्होंने पास किया था Gun Control एक्ट, ताकि यहां पर जो इजली से गन वगैरह मिल जाता है उसको थोड़ा सा कंट्रोल किया जाए। लेकिन अगेन कुछ ऐसा बड़ा कदम नहीं हो पाया। फिर 1980s में अचानक से यह देखने को मिला कि यूएस के अंदर जो गन से वायलेंस है वो बहुत ज्यादा एक्सट्रीमली हाई हो गई थी। इसको देखते हुए दो कानून लाए गए थे, कॉम्प्रिहेंसिव क्राइम कंट्रोल एक्ट और आर्म्ड कैरियर कंट्रोल, अ, क्रिमिनल एक्ट, जिसकी वजह से यहां पर जो सेंटेंस है, अगर आप गलत चीजों पर इस्तेमाल करते हो गन का तो सेंटेंस बढ़ा दिया गया। लेकिन यहां पर फिर और कई सारे एफर्ट्स किए गए, लेकिन अगर आप देखोगे एक सिंगल कोई कानून नहीं है यूएस के अंदर जो कि गन को प्रॉपर तरीके से कंट्रोल करे कि किस पर्सन को देना है किसको नहीं देना है। जैसे भारत के अंदर अगर आप देखोगे तो काफी स्ट्रिक्ट लॉज हैं भारत के अंदर। अगर आपको आर्म्स परचेस करने हैं बहुत सारे प्रूफ दिखाने पड़ते हैं कि आपको जान को खतरा है, कई सारी चीजें होती हैं, राइट। लेकिन अमेरिका में काफी आसान है इस चीज को लेना। थोड़ा सा यहां पर कई सारे रिसर्च भी देखने को मिले थे, जैसे कि अमेरिका के अंदर एक, अ, जो रिसर्च आया था प्यू रिसर्च का, उसमें बताया गया कि 30% ऑफ अमेरिकन अडल्ट्स ने बोला है कि उनके पास गन है। जस्ट इमेजिन 30% वहां की पॉपुलेशन कहती है कि उनके पास गन रखा हुआ है। 11% लोगों ने कहा कि वो ऐसे किसी पर्सन के साथ रहते हैं कि जो गन को ओन करता है, मतलब बड़ी संख्या है। 2/3 जो गन ओनर्स हैं, जिनके पास गन है, उसमें से जो 2/3 हैं उनका यह कहना है कि हम प्रोटेक्शन के लिए रखते हैं। 38% का यह कहना है हंटिंग के लिए रखते हैं। 30% ये भी कहते हैं कि हम स्पोर्ट के लिए भी रखते हैं, स्पोर्ट shooting के लिए। और, अ, कुछ लोगों का कहना है कि हमारे पास जॉब ही ऐसा है कि हम, हमें रखना पड़ता है। कुछ का कहना है कि गन का कलेक्शन का हमें शौक है। मतलब इस तरह की चीजें आपको अमेरिका के अंदर देखने को मिलेंगी जो रिसर्च में पाया गया था। 2019 का भी स्टडी हुआ था, इसमें यह कहा गया, बताया गया कि मेजॉरिटी ऑफ जो अमेरिकन हैं वो चाहते हैं कि गन लॉज के ऊपर कंट्रोल किया जाए। लेकिन गन लॉ कंट्रोल करने से क्या शूटिंग्स रुक जाएंगी? तो 47% ने बोला कि हाँ, जो शूटिंग्स हैं वो थोड़ी कम हो सकती हैं संख्या। 46% ने कहा कि नहीं, इससे कुछ खास डिफरेंस नहीं होगा। तो ये जो पूरा स्थिति हमें देखने को मिल रही है इस समय, इसको लेकर बाइडन का क्या कहना है? तो देखिए, बाइडन आपको पता होगा कि वहां पर दो मेन पॉलिटिकल पार्टी है, एक है आपका डेमोक्रेट्स और दूसरा है रिपब्लिकन। तो रिपब्लिकन जो donald trump है रिपब्लिकन से बिलोंग करते हैं और जो बाइडन आपके डेमोक्रेट से बिलोंग करते हैं। तो दोनों पार्टीज के बीच में भी अगर आप देखोगे तो काफी ज्यादा मतभेद है। जैसे कि रिपब्लिकन जो donald trump वाली पार्टी है वो यहां पर नहीं चाहती कि कोई कंट्रोल रखा जाए, उनका कहना है कि रिलैक्सेशन रहना चाहिए, गन हमें कोई दिक्कत नहीं है, आराम से चलाओ। और जो <laughs> डेमोक्रेट्स हैं उनका कहना है कि नहीं, हमें कंट्रोल रखना चाहिए। तो जो बाइडन इनफैक्ट आप देखोगे तो उनका जो इलेक्शन कैंपेन रहा था, तो उस इलेक्शन कैंपेन में भी उन्होंने प्रॉमिस किया था कि हम Gun Control को लेकर कुछ लॉज लाने की कोशिश करेंगे। और इसीलिए आप देख सकते हो ट्यूसडे को, अभी ट्यूसडे को जो बाइडन की जो पार्टी उन्होंने यहां पर सेनेट को बुलाया और दो बिल पास कराने के लिए कहा। इलेवेंथ ऑफ मार्च का बिल है, दो बिल पास कराने को कहा। इसके तहत यहां पर क्या होगा कि जो भी पर्सन गन खरीदने जाएगा तो उसका बैकग्राउंड चेक काफी अच्छे से होगा कि कहीं उसका हिस्ट्री कैसा है, कैसा रिकॉर्ड है, उसको और ज्यादा स्ट्रिक्ट करने की कोशिश की जाएगी ताकि वो इतने आसानी से गन ना खरीद सके। ऐसी यहां पर कोशिश की जा रही है। और यहां पर जो बाइडन का आप कहना है कि हम चाहते हैं कि और स्ट्रिक्टर लॉज लाए जाएं ताकि यहां पर जो वेपन्स वगैरह, जो असॉल्ट स्टाइल के वेपन्स होते हैं उसको पूरी तरह से हम बैन कर सकें। तो let's see कि क्या अमेरिका में इसके ऊपर कंट्रोल आ पाता है कि नहीं, बट बहुत ही ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है कि इस तरह से शूटिंग्स अमेरिका जैसे देश में हमें अक्सर सुनने को मिलती हैं। और भारत के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो भारत में आप देख सकते हो आर्म्स एक्ट 1959 के तहत, ठीक है, उन्नीस सौ उनसठ में एक्ट बनाया गया था, जिसके तहत अगर किसी पर्सन को गन रखना है तो उसको लाइसेंस की आवश्यकता पड़ेगी। तो उस समय अगर मैं आपको बताऊं 1959 में जब यह कानून बनाया गया तो आप कोई लिमिट नहीं लगाई गई थी कि अगर सपोज आपने लाइसेंस ले लिया तो आप मैक्सिमम कितना गन रख सकते हो, क्या आप 10 रख सकते हो, 15 रख सकते हो, 20 रख सकते हो, क्या रख सकते हो। तो अनलिमिटेड था, जो पर्सन आता था जैसा मन चाहता था वो रख लेता था। फिर आगे चलकर 1984 में कुछ लिमिट लगाया गया और फाइनली 2019 में एक और अमेंडमेंट लाया गया था अभी 2 साल पहले, आर्म्स अमेंडमेंट बिल 2019। तो मेरा आपसे क्वेश्चन है कि आप मुझे बता सकते हो इस अमेंडमेंट के तहत जिस पर्सन के पास लाइसेंस है वो मैक्सिमम कितना गन कैरी कर सकता है, क्या आप मुझे बता सकते हैं यहां पर? इसका जो राइट आंसर है आपको हमेशा की तरह इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं।
मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.